ये लोग मरें सरकार को कोई रेकौर्ड नहीं किसानों कि कि से कोई रैकौर्ड नहीं OSC के सरकार के पासा now मतला लाखों करोड रुपय की बात नहीं हो रही है थोड़ा सा कॉंपनसेशन इन लोगों को नहीं देना चाते हैं पंजाब के सरकार के पास 403 नाम हैं उनको हमने 5 लाख रुपय का कॉंपनसेशन दिया है और 150 कितने? 152 लोगों को हमने नौकरी दिये हैं पाकी लोगों को भी हम नौकरी देने वाले हैं तो पहली बात तो यह है कि 700 में से 500 तो यहां है नाम, अड्रेस, फूल नंबर तो आकड़े हैं, आकड़ों के साथ माफी है और माफी की अपनी एक गड़ित औस्तमी करण है बैया जी कहीं मैं आपका स्वागत है बातचीत के सिलसले को जोड़ने के लिए एक बार फिर मैं आपके बीच में हाजर हूँ प्रधान मंतरी ने माफी माँगी इसलिए क्योंकि उन्होंने कहा कि मैं अपनी बात किसानों तक पहुंचा नहीं पाया समझा नहीं पाया वो जो तीन कानून है उनकी एहमियत उनके बीच में नहीं रख पाया जी हाँ एक पहलू वो है और एक पहलू ये है कि संसत के बीच जो राज्यसभा में 12 संसत इनके ओपर कारवाई हुई उनसे माफी मागने के लिए कहा जा रहा है क्योंकि उनका जो क्रत्य है जो उनका कार्य था वो शोभिनी यह नहीं था और वो जो मरियादा का उलंगन था उनसे माफी मागने के लिए और एक माफी आज और भी मागी गई और वो फिल्मी हस्ती थी कंगना राउत जब वो जा र बहराल माफी के इस बाग के दौर में जो भी चल ला है घटना करम यहां से बात्चीश शुरू करेंगे और आगे तक पहुंचेंगे हमारे साथ जो महमान होंगे जो आज के इस पूरे सफर नामे में मारे साथ हैं उनसे मैं आपका तारूफ करा देता हूं जफर इसलाम साथ बीजेपी का पक्ष्ट रखने के लिए हमारे साथ मोजूद है बहुत बहुत शुक्रिया जफर भाई तैंकि सोièmeूच अंडराग बदव् औरीया जी समाजवादी पांडी का पक्ष रखने के लिए हमारे साथ मोजूद रहेंगे आज आलुक शर्मा जी एक बार फिर से चुड़ रहे हैं हमारे साथ कॉंग्रेस का पक्ष रखने के लिए तैंकी सो मच आलुक जी बहुत बहुत शुक्रिया विशाल मिश्रा जी राजनीतिक विश्रिशक के दौर पे हमारे साथ मौझूद है तैंकी सो मच पुष्पेन चौधरी जी अध्यक्ष किसान शक्ति संग से हमारे साथ मौझूद हैं तैंक्यू सो मच बहुत बहुत शुक्रिया सबसे पहले ये कि आंक्ड़ों का लेकर बात है तरकान ने कहा कि मेरे पास आंक्ड़े नहीं और राहूल गांदी जी ने आज आंक्ड़े रख दिये सामने जफर इसलाम फर्स टेक आपका फिर आगे बाफिक की बात दखे ये कोई राज्जीतिक मुद्धा बनानी की बात नहीं है किसान भाई वहनों का मुद्धा है इसमें राज्जीतिक पार्टियां दखल अंदाजी इसलिए रही कि उनकी अपने घर में आग लगी है अब राहूल गांदी जी के पास कहने को क्या है वो उनके घर में कोईशन उठा दी और तो ये उनसे मन भटकाने के लिए इस तरह का काम करें जहां तक महारती जंता पार्टी है और हमारी सरकार का सवाल है मैं आपको बहुत संजीद्गी और जिमिदारी के साथ यह कहना चाहता हूं कि किसान भाई बहनों के हर चीज़ पर हम चिंता करते है हम उनके हितैशी है ये किसान हितैशी सरकार है और हमने जो भी करना है किसान भाई बहनों से बात करके उनके साथ मिल जूल के आप करे के एक सवाल का जवाब चाहते होंगे निश्यतोर से क्योंकि राहुल जी एक Kenya डे रहे हैं वहांगड़ा जूटा है या सही है या उसको यह नहीं माना जा सकता जफर भाई देखे जा नहीं देखे वह आकड़ा सचा है जूटा है इस पर मैं कोई टीका टीपनी नहीं करना चाहता हूं लेकिन मैं यह कहना चाहता हूं जरूर कि सरकार अपने सोर्से से सरकारी सोर्से से निजाम से वह सारे आकड़े उपलप्त करा लेती है और वो कराबी रही है सरकार और मैं ये भी कहना चाहता हूँ बहुत सजीद्गी से और जिमेदारी के साथ कि सरकार अपने किसान भाई बहनों के लिए वो हर कुछ करेगी जिन से उनको उनकी जिन्दगी में बहतर हालात और पैदा होंगे चाहे मौफजे का मामला हो जपरच में एक सवाल ऑर इसमें यजी कोंगरेसस ने बाजी मार ली बटकाने के लिए करते हैं इसलिए के लोगों का जहन उस्वा के जो आपमतब एनर्जी नो कह के आज देखे महराश्मिन की कब सरकार गिर जाए इसलिए का चाहते ने राइप शरत पवार जी यह और इसलिए के चाहते ने के कॉंग्रेस साथ पर रहने के मतलब हम तो डूबे कि मैं तो चाहूँगा जफर भाई मोदी जी से एक प्रेस कांफेंस करा दीजी किसानों के बारे बड़ा मज़ा आ जाएगा देश देखेगा किसानों के बारे में कितना बहला मोदी जी सोस्के अब विखे आता है कि मोदी जी ने जो वक्तव दिया उस वक्तव के बारे में बात करते हैं, उन्हें का सच्छे मन से और पुवित्र मन से मैं माफी मालता हूँ, तो क्या जब कानून वराय थे तो सच्छा मन और पुवित्र मन नहीं था, क्या जिस समय आतंकी खालिस्तानी और भड़वे और पतने कौन-कौन से संग्याओं से नवाजा गया और इंकर्ट किसान अमदोरन में कितने मिर्ति हुई, शहीद हुए किसान नहीं पता हमें, मुझे लगता है सरकार जोए किसानों से गरीब हों से मजदूरों से पूरी तरह से नफरत कर अभीया, क्या आज जो किसान मान कर रहे हैं क्या जाइज नहीं? । अगर रू कृए है कि केस वाप का स्टीफा दे लें किसानों के जो अन्य दाता हैं हमारे उसमें क्या दिक्कत आ जाएगी आप इतनी बड़े मतलब नाकामी के बाद भी एंकार में जी रहें दो मिनिट का मून संसद में नहीं हो सकता साथ सो से जादा किसान हमारे चले गए दस लाग से किसान आज भी बॉर् पीछे रहे यह हर्याना पंजाब उसे प्रदेश और तमाम जगह में अगर उसको मौज़ा मिल जाएगा तो कौन सी आप पता जाएगी इतनी बड़ी सरकार है जिस सरकार का 55 लाग करोड का बजट हो सौ 200, 500, 500 करोड रोपय अगर चला भी जाएगा तो क्या फरक पड़ेग इसलिए हम कह रहे हैं कि माफी जो है याधूरी है यह माफी जो है नाकामी है इसलिए क्योंकि नाकाम इसलिए है कि इसमें कहीं पर भी माफी में समवेदना नहीं है इस माफी में कहीं पर भी गहराई भी इस माफी में केवर चिनावी वोट मैंक नज़र आता है इसलिए हमे नाकाफी है यह बात थे मैं लिया आपका पॉइंट मैं विशाल मिश्णा जी को बीच में बहस मिलाना चाहता हूं तो अगर इतना बड़ा बजट उसमें किसानों को थोड़ा से मिल जाए पहले तो आप नकार देते हैं कहते हैं कि वह तो कोई कोई जो आकड़ा है मेरे पास कोई आकड़ा नहीं है अब सवाल यह है कि कॉंग्रेस एक आकड़ा लेके आती है कंपंसेशन देने की बात कहती है और वो यह कहती है आगे विसे एक कदम आगे बढ़कर कहती है कि अगर किसानों को दे दिया जाए और जो बचे है उनको आप कर जरूर इशारा करिए हैं पतीक जी यही तो कह रहा हूँ पहले तो भ्रहभ पहले तो भ्रह में पहला करए में डृघ्एक हम और बाद को समर्थन दिया जाता है और दूसी बात तो यह कि मैं यह पूछना चाहता हूँ कि जब धार्मंक्ती जी ने माफी मांग लिया सावजनी ग्रूप से और ये बात कहे दिया कि कुछ लोगों को समझाने में नाकाम रहे तो उसको नाकाफी बताया जा रहा है और यहां पर जो बैठकर जिनके कारकाल में 1984 के दंगे हो गए जो कस्मीर के पंडितों का पलाएन हुआ कितने लोगों को कमपनसेशन दिया घया था था किमपनसेशन देना चाहिए इसमें कोई गलत बात नहीं है लेकिन बात इसकी होनी चाहिए कि आप सेलेक्टिव कैसे हो सकते हैं और कम्पनसेशन को लिदेगा जो 24,795 उत्या कि उनको भी तो कमप पर देखिये क्या है कि नीदी और नियत दोनों असपरस्ट होने चाहिए। हमेशा भ्रमकी राजनीदी पठीग जी उचीत नहीं होती है। विपक्ष का रवया लोक्तंच में बहुत महत्पूर्न है लेकिन सकारात्मक विपक्ष हो तो, यहां तो लगारात्मक का हरवात में होती है। हरवात में स्लेक्टिव अप्रोच आपने अपने राज के उन किसानों को राजनीदी आपकी सरकार हो किसानों में आत्मत्या की है। बताइए आपने दस दिलों के अंदर ब्याज माप करने को कहा था करिया किया माप। पाकिसानों की परिभासा उन के लिए यह है। वो क्यो पार्लमेंट के अंदर में एक मिनट कम मौन रखेंगे, कोई खालिस्तानी पाकिस्तानी के लिए थोड़ी मौन रखता है, ये तो किसानों को रोंदने वाले लोग है, रोंद दिया, मर गए, क्या बात है, मर गए, मरी जाते हैं, भई, क्या दिक्कत है, लेकिन हमारा जो रोंदने वाले के पितासरी केमिनिन मंत्री बन गए, अच्छी बात है भईया, लोग तंतर में भताना शाही चल रही है, तो चल रही है, अगर लाल किले पे जो हुआ वो सही था क्या, ये भी तो है, लाल किले पे, सुन तो लिए, मैं आपसे, मैं आपसे पूछना चाह जो है, लोग तंतर में संस्थ के भीतर के लाद दबा देना, कहां तक चाही है, अभी मिसरा जी आए, वाहे, साही बोल रहे थे, मैं बोलने लगा परशान हो गए, मिसरा जी आए, साही बोल रहे थे, कुछ भी, आप छुप थे उस समय, मैं कह रहा हूं ता, यूपीया ने अगर यूपियों नहीं हैं उनको मुझा दिया तो आप इनी दगए तो फिर आप पर लेंगे तो आप इसे चलेगी बताईए ने बिल्कुल नहीं बुल सकता हूं बिश्रा जी बिल्कुल मत बोलिएगा ने तो यह थोड़ी देर में वो निकाल लेंगे वो कौन सा प्रशाल जी बोल लेंगे वो आजकर सुछे इनको चुप कराओ इसको क्या इनको बुलाते हो तो इनको चाहवाए पिलाओ और इनको जाने दो कहा है परशान होते हैं देखिए सवाल यह नहीं है सवाल है देश के अंदर में किसान का सम्मानी किसान वो है किसान वो है जिसने आज़ादी के आंदोलन में कुर्वानी दी हमारा सिर्प हमारा पेट नहीं बढ़ता है आनदाता तो है ही लेकिन आजादी दिलाने में किसानों ने महत्मुर्ण भूम का निवाई ये शहीद हो गए लेकिन कोई दिक्कत नहीं है शहीदों को तो बोल दिया जाता है ये तो भीक में मिल गई ये 2014 के बाद तो शायद परत ये जितना भी आप देखते हो रोड वोड जो नई दिली बसी है जहां पर मंत्री लोग केमिरेट मंत्री रहते हैं ये सब 2014 के बाद बना था ही नहीं 2014 के पहले कुछ 2014 के बाद ही हुआ है क्योंकि उस समय तो सब कुछ अशहीद जो हुए शहीद थोड़े हुए महत्मा गां तो समाज के अंदर में जो रास्ट का अफ्मान करता है आओ पादम्सरी ले जाओ पादम्सरी मैं तो कहता हूं whenever पादम्सरी या बलागोने राश्त कि लिए नंके बारे में ऐसी बाते नहीं बोलनี चाहिए गलत है यह आपत्ति जना कि बापस लिजे जिननों ने बोला उनका पत्रंसरी बापस ले जो राश्ट में शरीद हो गे राश्ट के लिए इनको अप्मान करने वाले गो अपार भाए आ वे आ रहा हूँ पूश Mega बार कर् Elijah बैर तो सब क्रinkी आपका discovered को आदेकि Ada a पर गाए uk assembling पर एनको कराएई न का पर्रफिपर माई किके बारे कि मारे आजी कि मैंने विद्वाई होगी ने पसे बारे कि कैने जी अपसदी जनक है आपट आए यह गलत है ये वाग के बिल्कुल गलत है गलत है ये गलत है वाग के बिल्कुल किसी के बारे में अपमान जर्क बात तेंगे लिए जो आपने बोला प्रतिक जी आजादी की बात कर रहे हैं इनका क्या कंट्रिबिशन आजादी में ये कौन लोग है आजादी के इनका क्या कंट्रिबिशन है कर दो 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 अरे मैं इनकी पोट तो खोल दूँ दो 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 आजादी में निये भाई इसके पहले आजादी त्रहा का जो नो अग्रेजों के गुलाम जो थे रख वह आप जैसे लोग जो उनकी मन सीखता थी उससे आजादी मिली हैं मिली है 14 के बाद देश के जित्ता जो है एक फुली आस्वार में साहसे रहे हैं आप जैसे जो चोड़ देश को देश को नाम बताओ जिसने आजादी का नाम बताओ ना उन्में से आपको सब्सक्राइब बादेश को लुटा हैं उन लिटेश को पादियों से कम शुटकारा बिला आज आए पादियों से नाज़ी होगी हैं आट रांग बता रोड़ यह पराना डायलो एपने पास रखो अदेश को आपने पास रहो यह पुराना दायलो एपने पर पराना डायलो लोग रहा हैं आपको वाउड़ दोनों को रोग रहा हूँ बहुत बहुत सम्मानित लोग है दोनों लोग ग्राहु पहले मैं 10-15 सथे पंदरस सेकृड शाप मैं आपको दे रहा हुँ जफर पंदर सब्सक्राइब करने की आदत है इनको लगता है उसे जनता जनता भी इनको ना कारती है इनकी पार्टी को भी ना कार चुकी है और यह 2014-17-19 में जिस तरह से यह जमीन इनको देखनी पड़ी उस तरह से 2022 में इनको उसी तरह का रजल्ट आएगा इनके सामने लेकिन मैं एक चाहता हूँ यह दो इनोंने एक नया देखने का मौका मिला है 2014 के बाद गर्फ से कह रहे हैं कि हाँ 2014 के बाद एक नया हिंदुस्तान बना है जिसमें corruption नहीं जिसमें इन लोगों ने खोकला कर दिया था इन लोगों ने हर टरह से जो है देश को लोटने का काम किया Congress party के साथ बनके इन्होंने देश को लोटा और आज देश में कम से कम और देश को कमजोब बनाने में कामियाप होए इन लोग आज देश मजबूत है, मजबूती के साथ आगे बढ़ रहा है, न देश किसी से डरता है, देश अपने जिस देश के हीत में जो फैसला होता है, सरकार लेती है, देश आगे बढ़ रहा है, पूरी दुनिया देश को लोहा मान रहा है, लीडर्शिप को लोहा मान रहा है, आप किसानों के बारे में कभी सोचा कभी नहीं बोला किसानों के बारे में आज गड़ आलू आज देश निर्माड हो रहा है उसके तरफ वो इशारा कर रहे थे जफर इस्राम जब आप यूव रिस्पाउड पर पहले पुश्में चौधरी जी ये आपके पास आता हूं और सवाल यह है कि विदान मंतरी ने कुछ कहा और उसके बाद उन्होंने देश के सामने का मैं नहीं समझा पाया उन्होंने कहा मैं नहीं बात रख पाया या बात नहीं समझ में आई किसानों को लेहांसा मैंने कानून वापस ले लिया लेकिन अब उसके बाद जो कुछ हो रहा है राजिंतिक पार्टियों के बीच में वो वो एक पॉलिटिक्स है जिसको की लगातार रसातल में या नीचे गिर्ती भी राजदीत के तोर पर देखा जा रहा है जे पुछ पेंचोधरी प्रतीक जी ये कानून जब सरकार लाई थी तब भी बिना वारता के लाई थी उसके बाद आंदोरन हुआ साथ सो से ज़्यादा किसान शहीद हो गए एक साल बीत गया बिना वारता के इन्होंने वापस ले लिया और बाकी जो मुद्दे हैं हम तो आशा कर रहे हैं कि भाया उनको भी बिना वारता के ही मानलो अगर आपको यही ट्रेंड है या आप वारता शुरू कर दो लगबग दो हफते बीत गए वापस लिये हुए भी तो इस दोरान ही तीन-चार राउंड की वारता करके बाकी मांग उपर चाहिए वो कमपेंसेशन की मांग जी मैं टोक रहा हूं माफी चाहता हूं कहीं यह बात भी कही जा रही है कि ठेस लगी है इगो पर ठेस लगी है सम्मान में ठे ने ने मैं पूरी बात बता देता हूं वारता के बिना ना तो समिधान के माध्यम से लोक तंत्र वारता पे या आधारीत है अगर वारता ही नहीं करनी है तो एक बार सरकार चुड ली और पांस साल तक फिर किसी से कोई वारता बत करो यह सेशन करने की भी पारलियमेंट में जरूरत नहीं है सीधे निड़ने लेते रहेंगे लेकिं जिस बात के लिए आप आंदोलन में बैठे तो वो तो मुद्धा आप सरकार ने वापस ले लिया ने मैंने पता तो रहूं मुझे थोड़ा सा समय दे दीजे 45 मिनिट मेरे 5 मिनिट जरूर दे दीजे मुझे बस अनिंट्रप्टेड मैं अपना काम कर दूँगा तो इसमें जो है 5-6 मांगे हैं पहली मांग तो ये थी कि जो गलत कानून हमारे उपर थोपे गए थे वो वापस लेना वो आपने वापस ले दिया हमने आपका हज जोड़कर धन्यवाद दे दिया दूसरा है MSP की लीगल गारंटी जो शुरू से ही हम कह रहे हैं अब ये कहते हैं कि साब ये नई मांग है इसके विशे में अनेको लेक मैंने भी लिखे हैं जो आपको भी मैं भेजता रहा पुश्में जी मैं आपको धरन दे रहा हूं मैं इंटरफ्शन नहीं दे रहा हूं मैं पँछ के साथार आंदोलन कर रहे थे जैसे ही वहाँ पर और जो बसल थी उसका रेट था लगबक 8000 और जैसे ही ये कानून वापस हुआ और बसल कर रेट गिर गे पाजा के 4000 रुपै तूट गए और आज ही किसी ने फोन किया तो लहाजा वो मांग रहे कि नहीं नहीं साब ये कानून ले आई है तो आप इसमें ये तैहो ना पड़े कर रहे हैं लोग कि भाई जो कानून लाने के लिए कह रहे हैं वो गलत हैं वो भी तो अपनी बात करें उनकी भी बात क्यों ना सुनी जाएं ने तो वारता करो सबसे वारता करो अज वारता तो शुरू करो भाई अगर ये किसान क्या ये 700 मर गए 7000 बर जाएं तब वारता शुरू करोंगे बाकी मुद्दों पर आप वारता कर लीजिए MSP की लीगल गारेंटी है उसका सीधा ये है कि एक इक डिक्षा देने कादिकार नी ये तो इतना तो किसान को दे दो कि वह आपका पेश्क करने के लिए तैयारे गरिंटी के साथ जो जरूरी है अब आपको इनके पर विष्वास कियो नहीं है या इंकी बात पर विष्वास क्यों नहीं है रहा है जाना जाता फुष्पेंजी आफको जाफर जी मैं आ रहा हम आपको ये लूंगा भे भी अक्टिफ़ीं देना चाहते हैं जब आफको जफर भाई मैं आपको ले लूँगा पुष्पेंजी मुझे यह नहीं विश्वास की बात नहीं है वार्ता तो शुरू करो मेरे भाई हम वारता की टेबल तक जाना चाहते हैं और यह बात कहना चाहते हैं देखो मैंने सरकार को ये रोग दिया घुटने टेक दिये सरकार अगर ये बात है तब तो फिर कोई बहस ही नहीं जिसकी बात आप इशारा कर रहे हैं पुश्में जी पहले वारता के लिए एक चिट्टी आती थी चार महीने पहले सहीव किसान मोर्चा ने चिट्टी लिख की थी इनको वारता कर लिए पुश्में जी सबसे बड़ी मांग थी उसको सरकार ने कहां माफी के साथ मैं सरकार की तरफ से जो प्रवक्ता जो रहे गया हम उसको स्वाल करेंगे तो अब जब एक महामारी का एक दूसरा वारेंट मौजूद है और खत्रा इससे कई कई गुना ज्यादा है तो हम क्या करें यह बताईए किसान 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 की जा को हाशिये पर लगा दें ने इसमें मेरी एक सेंटेस कंप्लीट होने तो तमी तो बात जाएगी वारता कर लेते न यह 14 दिन क्यों बरबाद किया आपने 14 राउंड की वारता कर लेते हम तो रो जाने को तैयार है और जो आंदोलन कर रहा होता है कस्ट उसको होता है सनक पर वो सो रहा है उसको आप कस सरोकार के बुद्दे पर राजनीद करने का हक है और इस सिस्टम में उसका उसकी एक उंजाइशा होनी चाहिए वो तो मैं नहीं बुरा माना लेकिन वह रहे ना की वह सलक्विस हो रहा है तो मैं यहीं तो कह रहा हूं कि क्यों सलक्विस हो रहा है जी जवर भाई वेरी संजीद्गी से सुनते भी है कुछ इसमें अभी बेगानी शादी में अब्दुल्ला दिवाने वाली बात जो है उसमें दिखते हैं कि कई लोग ऐसे हैं जिनकी कोई जरुवत नहीं है राजीती करने का साधर नूटने इसलिक उनकी घर में खुद आग लगी भी है ममताव इसी बात कह रहे है दोग उनको छोड़ रहे तो यह इस तरह से मन भटकाने काम करें लेकिन या जो पाटिया मालूब है कि उनको समाज जो है नकार चुका पब्लिक जो छोड़ चुकी है कि चादर जो है सिमट चुकी है और वो इस बार भी हार का मूद देखना पड़ेगा तो इस तरह की बात करें लेकिन मैं एक बहुत कहना चाहता हूची रहीं इनकार आतव्य कि घृत्र इधान मुझे- मूर्चा की मुझे पूरी उमीद है और मैं जिम्मेदारी के साथ कहरो मुझे पूरी उमीद है कि ये सारे जो लोग अभी बैठे हैं वो जाहिरे किसान भाई-बैन अगर ये फैस्टा लेते हैं कि उनको भरोसा होना चाहिए हमारी पार्टी पर सरकार पर आदेने परदानमंत्री जी उनके हतेशी और बड़ा दि इन ही होगा ये जो जो इतना बड़ा प्रोटेस्ट हो रहा है वो खतम होगा मुझे पूरी उमीद है वो खतम करेंगे और ये जो पाटिया जो अभी राजीतिक चमकाने के कोशिश कर रहे हैं ये इनके मुझे पूरा मुझे लगता मैं किसी के किसमें नहीं बोला कोई आपारियों के लिए तपस्या किसानों ने की मोधी जी को किसानों से माफी मांगनी चाहिए थी व्यापारियों से दूसरी चीज़ विश्वाच की बात है मोधी जी पिछले 5 साल से रट लगा रहे हैं कि 2022 में किसानों की आमद नी डबल हो जाएगी ऐसे प्रधान मंतरी के मोधी जी माफी मांगते हैं दूसरी तरफ मंतरी जो किर्शी मंतरी हैं और आखड़े नहीं हैं इसके सवाल ही नहीं उठता है अब भाशा देखें तो फिर कहां पर किस बात की माफी है दूसरी चीज़ बार बार आया किसा वो करजा माफ था ये था वो था हमने तो बाहता करजा माफ किया था 2008 में याद होगा मोधी जी जब कहते हैं कि 2014 से पहले जो लोग भारत में जन्म लेते थे उनको शर्म आती तो एक अंगना भंगना को ऐसे बोने नहीं ना भाई तिसरी बार 2014 और 2019 किसानों की आत्म हत्या के आखड़े उठा लीजिया 38% का राइस है मोधी साब ने मार्च में सुप्रीम कोर्ट की कमेटी ने रिपोर्ट दी वो कमेटी की रिपोर्ट आज तक क्यो नहीं उपन की नहीं करेंगे क्योंकि चारों तरफ से फसे हुए बार बार 2014 के बाद आजाबी मिली है इन लोगों को बेरुजगारी सहाइज है गरीभी हाइज है साड़े छे करोड लोग गरीभी रेका से नीचे चले गए बुखमरी में हमारा इंडेक्स जिर गया चीन घुसके हमार रहा है साथ सो किजान आत्महत्या बॉर्डर पर कर रहे हैं उनकी शहादत बॉर्डर पर हो रही है देश की राजधानी में और उसको यह कह रहे हैं कि बहुत अच्छा देश चलगा अरे आपको तो सब कुछ पका पकाया मिला मैं पूछना चाहता हूं परतिक भाई वो कौन सी फसल है जोसमें पंजाब में आठ हजार से प्राइस गिर कर चार हजार होगा मैं बताता हूं आपको ब्रेक के बाद बताता हूं आए पर बिगारना बिल्कुल ठीक नहीं हाला कि यह हो सकता है कि 2014 के बाद आजादी मिली इस पर डिबेट हो सकती है खुब करिये लेकिन किसे के नाम को मत भिगा रिए वक्त एक चोड़े से ब्रेक का ब्रेक के बाद आता हूँ बाद चीत के सिलसलों को एक बार फिर से जोड़ने के लिए मैं हाजर हूँ मैंने कहा था ब्रेक के बाद लोटूंगा और आलोग जी ने एक सवाल पुछा था कि प्रतिक जी मुझे यह जरूर बताया जाए कि कहां पे रेट तूटे हैं और कितने तूटे हैं जरूर बताया जाए फसल है कपास की और जगह है मांसा पंजाब बटिंडा के पास तारे लोकल पेपर्स आप देखें सारे लोकल पेपर आप देख लें उनसट सो में MSP थी 5900 में 8000 का विकरा था और फिर 3000 का विकरा है अब इस समय तो आप प्लीज चेकर ले क्रॉस चेकर लिजेगा कम ज्यादा सही हो सकता है लेकिन जो लोकल अफकॉस आलोग जी मैं इसमें कोई बहस नहीं कर रहा लेकिन कम ज्यादा हो सकता है मैं यह कह रहा हूं लेकिन मेरे पास जिसने खबर दी उसने का कि प्रतिक जी आप सारे लोकल पेपर्स वहां से उठवा के मंगवा लीजे उसमें आपको यह चीजे फैक्स आपको मिल जाए हो सकता है मैं नहीं मुला किया हो सकता है लेकिन यह वहां पे किसानों का अंदुलन है जिसमें की लोकल पिपर्स के जरिये आया है, अफकोस मैं इसको और, अफकोस मैं बोलना हूँ तो कोई विशे, मैं अगर बोलना हूँ तो विशे बढ़ाई है, और मैं इसको क्रॉस चेक भी करा लूँगा, मैं ये भी कह रहा हूँ, फ़जाश दोना तरफ से हो सकती है, जी, मेरा तो ये कहना फिर तो MSP बहुत ही जरूरी है, मैं तो 100% कहता हूँ, जरूरी है, अगर उसकी गैरंटी अगर मिले, और किसान की फजल उससे नीचे, मैंने कभी विरोध नहीं किया, लेकिन मैंने ये हमेशा का, कि लोगतंत्र में, लोगतंत्र में संसत के भीतर किसी की गर् दबा दी जाए, वो भी गलत है, और सडक पर भी एकर किसी के साथ अत्याचार उर्ण वो भी गलत है, तो मावित दोने तरफ से हो सथाए. तो भी गलत है अलोग जी शब्दों पे मेरा भी खेल है शब्दों को मैं भी खेलना जानता हूं और शब्दों पूरी आधिकार रखता हूं तो शब्दों को मत बिगाड़िए मैंने कहा कि लोग तंत्र में अगर संसत के भीतर किसी की करदन दबाई जाए तो वह भी पुष्पेंट चौधरी जो आपने उधारन दिया है जिस उधारन में यह नहीं के बई कानून हट गए तो सारे प्राइस धड़ाम हो गए अगर ऐसा होता तो कानून सारे देश में से हटें सारे देश के जो है अब कर दो जानी चाहिए जिए सभी जीन्स होगी गिरनी चा कोई मैं कोई आपको नीचे घराने गिया दिखाने की कोशिश करने कर रहां किसानों को और जो ऑंदोलन कर रहे यह मैं वह भी नहीं कह रहा किसी किसी वह सारे जोग मुझे समय नहीं दे रहे आप मतलब ने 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 पुश्मेंजी किसान की आवाद जरूरा है इसके बाद क्योंकि मुझे मुझे इसके बाद अनुराइग बदर यह प्याना जी प्लीज आप बोलिए पुश्मेंजी बोलिए अपरी बात कर यह जी मैं केवल इतना कहना चाहरा हूँ कि देखें MSP की लीगल गारंटी बहुत आवश्यक है उससे एक इंशुरेंस जैसा मिल जाएगा चोटे किसान को उसको इन्हें तरंट तरंट कर देना चाहिए और जो अजे मिश्रा टेनी है जिसका 120 मी में नाम है FIR में नाम दर्जे उसको ब सब्सक्राइब और जहां तो मुहाफ़े की बात है उन्होंने का कि सरकारों के तहट उन्होंने बात कह दिए पर आइस मुहाफ़ा देना चाहें को बिल्कुल दें इसको दो कहीं को वहीं नहीं हो सकती इस लेकिन मेरा यह कहना है कि अगर यह बात जो आप कहरें इस पर तो स पर रिक्रम मुझे भी मैं यह निवेदन करना हूं यदि हम बैठे हैं कश्ट हमें ना आप कर लो काम आपको समय चाहिए आप लो समय पंद्रे दिन आपने बिता दिये बिना वारता के आपको और समय चाहिए अरे आपके पास धाई महीने का ही समय बचा है यूपी चुनाव क सर कुसी को अपना वजूद चुनाव में खोजना है कि हमारा वजूद बचा रहे और किसी को यह है कि नहीं ठीक है यही मौका है यही मौका है तो तब ठीक है फिर तो कोई बाती नहीं है अब हैसा सबढ़ा सब्सें बढ़ा के लिए इनको वनरता है इन शुनाव इनके लिए इनको वालुए जंता उसमें आपके पास भी आता हूं वहां पूदिए नहीं पर फांडर दी चन्ड मैं उनका भी बहुत बहुत स्वागत करता हूं सुभास्ता आपका थैंक्यू सो मच जो मेरे साथ जुड़ रही है जफर कुछ जाते हैं जी जफर वेरी कुछ दैन मैं आलोग जी का मैं सिरे तक है अन्राग मैं आराओं से जी जी मैं बैद से कर लोंगा पुष्पंदर भाई से अतना कहना चाहरा हूं कि देखिए आप अपने लिए जो भी मांग कर रहे हैं किसान भाई-बैनों के लिए उसमें इन बातो से अब को पूर इस अंदोलन को आप पॉलेड़ा है कराने के लिए आप इनको मुद्दा देते हैं मुझे लगता है कि आपको इससे परे रहना चाहिए आप ад के उलक्शं जो होना है अलक्शन होगा हम एलक्शन के लिए थोड़ी किया है येशिन तो हमने बहुत कोशिश यह है कि हम मिल जूर कर बैट के इसका समधान निकाल ले जी पुश्पेंजी बताईए पुश्पेंजी अरे निकाल लीजिए ना निकाल लीजिए अब एक बाद बताईए क्या सारा देश नहीं जानता कि जब उप चुनाव अभी पिछले दिनों हुए थे नौंबर की नीतिया तेह हो रही है और जनता यह समख चुकी है कि मैं जब चुनाव आएंगे तब ही हमारी सुनवाई होगी इसलिए हम भी डटे हुए है कोई बात में जब इतने दिन बीत गए है साल बीत गए है और सही है मैं मुझे मुझे मैं डॉक्टर अन्राक बदोरिया के पा बदोरिया मुझे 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 पर नहीं कहना लेकिन मुझे एक पॉइंट पर जरूर कहना है और वह पॉइंट वह बहुत अच्छा पॉइंट था अस उस बिल का और वह ये था कि खिसान को उसके खेत पर उसकी फसल पर तहीए वहाफजाय से ज़्यादा शबत तो ये चीजे जो है नहीं होनी चाहिए MSP वाली बात आप दो इस दीदिन को देखे देखे देखिए मैजदार बात यह है यह सरकार की ताना शाहिए आप देखिए कैसी ताना शाहिए एक तो किसान जो धने पे बैठे उनके लिए उन्होंने कभी कोई इंतजाम के लिए भी नहीं सोचा कि किसान को ठंडी इतनी ठंड में रहा किसान वापे। लम्मित कर देते हूं तीसरी बात पहली बार सांसद में देखा गया है यहां पे राजसवा सांसद बैठे मैं इन से भी आगरे कर रहा हूं परतिक जी आपके माध्यम से कर रहा हूं सरकान ऐसी तानाशाही अपनाई है जो एक सेंपी हैं उनका पार्लेमेंट में इंट्री बे रहेंगे यह जो राजसवा संसद बैठे हैं भगवान करें हमेशा रहें हमेशा तो कोई नहीं रहता है आपने उनकी इंट्री में करवा दी तो इसके मतला चाहते क्या हो क्या चाहते हो जो पार्लमेंट में सिटिंग संसद है उसको निलम्मित कर दो जो एक से जबाद देन निलम्मित जो निलम्मित है वह तो आप सेंटरल हॉल में घुमते रहते हैं वह आके बैठके चाह पानी पीते हैं और जो दूसरे एंपी के बारे में कह रहे हो सकता कोईट प्रोटोकॉल के वैसे कई बार कई जगा पर ऐसे प्रिकॉशन लिए जा रहे है तो उसमें कौन सी क्या पर आपके पार्ठी में भी बारे जा रहे हैं तो आप लेटर जारी करते हैं तो उसमें को है को यह तांकवादी थोड़ी होगा अज़ा कमाल की बात करतो एक सेंपी को आप आप क्या समझते हो एक्सम्पी को यह तक बादी हो गया उसका आप पर पार्लमेंट में इंट्री बंद करा दी अनुझे तो मैं तो देश की बात कर रहा हूं यह दिक्कत आपके साथ होगी लेकिन प्रोट्पाल के साथ होगी इसलिए में तो आपके लिए लड़ रहा हूं आ तबात की ब таких मैं यह देखने की कोशिश कर रहे हो ऊपने-बागी विच्ट पैनलेस्यों रापसे लिकिन लेकी मैं लगतार फॉलो कर रोए थी डिबेट अभी तक मीरी वही शकायत है प्रतीक जी ठोशाश्वत शकायत है उस बिल के किसी clause पे किसी sub clause पे कोई भी सार्थक परीजर्चा मैंने शुभास्ता भी एक point discuss किया था मैंने एक point रखा था मुझे उस बिल का एक point बहुत आमात्रपूर लगा था और मैंने रखा उस point को प्रतीक जी मैं ये नेताओं से ये शिकायत कर रही हूँ, जो विपक्ष के नेता है, मैं ये शिकायत उन से कर रही हूँ, कि बिना क्लॉज को कोट किये, किसानों के लिए ये ठीक है या नहीं, ये कैसे हम चर्चा परिचर्चा कर भी रहे हैं इस पे, और प्रतीक जी बहुत कैसे देश में सार्थक पैसे हो कैसे सकती है, प्रतीक जी आपको ध्यान होगा, आप ही के शो पे कई बार किसान आंदोलन को लेकर के, को विट को लेकर के, या फिर तमाम इशूद को लेकर के, हम लोग चर्चा परिचर्चा करते रहें, मेरी हमेशा कोशिश रहती हैं कि policy front पर कुछ न कुछ बात आगे बढ़ेगी। लेकिन जब इस तरीके की तीखी बहस होगी, जहां पर केवल और केवल राजनीती करण और जो भी प्रोटेस्ट है उसकी राजनीती पे ही चर्चा होगी, तो बात आगे कैसे बढ़ेगी। छोटी सी बात है, जो किसान खुश थै इस बात को लेकर कि उनका सामा, आज भर्याना का किसान, यूपी, वेस्टर यूपी का किसान, जो चाह रहा था कि उसका प्रोडक्ट केरल में बिना किसी मिचॉलिये के पिक सके, आज वो किसान तो मार खा रहा है न, उस किसान के लिए तो कोई Robert Wardra के पार्टी खड़ी नहीं हो रही है उसके लिए तो अखिलेश यादव आवाज नहीं उठा रहे है अखिलेश यादव आवाज इस ले उठाज नहीं है अगर MSP की गारेंटी इतना बड़ा मुद्दा थी तो क्या इसको इन किसान के जो तीन बिल आये किसानों के लिए जो कि प्रॉड़क्ट से रिए इसमें भी दो सब्द बोल दीजिए इसमें बोल दीजिए ना बोल दिए सरकान ने गलत किया मौन नहीं किया एक मिनेट का मौन इसमें कानून को खोल कर बताया कि इसमें काला क्या है इसके बाद दूसरी चीज आती है इन्होंने कहा कि साथ ये राजनी की क्यों हो रही है राजनी की तो मोदी ची कर रहा है ये संयोग नहीं है ये प्रियोग है कि बाई वेक्शनस में हारे और अगले दिन पेट्रोल के दाम कम और उसके दस दिन के बाद तीनों क्रिशी कानून जो काले कानून थे वो वापस हो गए अब मैं पूछना चाहता हूं मोदी जी आप तो कहरे थे MSP ठीर है और रहे जी इसका मतर जूट बोल रहे थे MSP जे कम पे तो आज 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 अभी मुझे मैं माफी चाहरा हूं मैं माफी चाहरा हूं जफर भाई कि वह जवाब आपसे नहीं ले पाया लेकिन वक्त अभी सिर्फ इतना है कल फिर होगी मुलाकात बने रहे हैं